इंडियन सूपर फूट के नाम से जाने जाने वाला घी कुना केवल स्वात के लिए जाना जाता है बल्कि इसके कई फायदे भी है ऐसी आमधारना बन गई है कि घी एक ऐसी चीज है जो पूरी तरह से रसोई से दूर होनी चाहिए क्योंकि इससे वजन जल्दी बढ़ता है लेकिन आज हम आपके लिए ये वीडियो लेकर आए हैं जिसमें हम बताने जा रहे हैं घी के फायदे जिसे जानकर आपको हैरानी होगी यहां हम बता रहे हैं क्यों घी आपकी डाइट का एक एहम हिस्सा होना चाहिए घी, कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेसर से परिसान लोगों के लिए फाइडे मन्द है घी के नियमित सेवन से सरीन में बाइलरी लीपिट का फ्लो बढ़ जाता है इसके सेवन से खून और आतों में मौजूद खराब कोलेस्ट्रॉल कम होता है जिन लोगों के बाल जढते हैं या पतले हो चुके हैं उन्हें नियमित रोज सुबर खाली पेट घी का सेवन करना चाहिए इससे बाल हेल्दी तो बनते ही हैं साथ में मुलायम और चमकदार भी होते हैं घीर डाइजेशन को बेहतर बनाता है जिससे एसीडीटी और कबजी जैसी समस्या कम होती है नींद को अच्छी मात्रा में लेने के लिए भी आप घी का उप्योग अपने खाने में कर सकते हैं कमजोरी आने पर रोजाना एक गिलास दूद में एक चमच घी मिला कर पिए इसका असर आपको हपते भर में दिख जाएगा अगर आपके नाक बंध हो रखी है तो घी आपके लिए फायदे मन्ध हो सकता है आईववेद के अनुसार नाक से खून बहने पर गर्म, सुध, घी की कुछ बूंदे डालने से खून बहना बंध हो जाता है गाय के दूद से बने घी की 2-3 बूंद नाक में डालने से माइग्रेन की समस्या भी दूर होती है और उसका दर्द कम हो जाता है घी में एंटि ओक्सिडेंट्स पाय जाते हैं जो इसकीन को हेल्दी बनाय रखने में सहायक होते हैं जो लोग भारत के बाहर से हैं या किसी को घी असानी से नहीं मिल पा रही है तो उसे और्गेनिक मक्षन खाना चाहिए घी आपके सरीर को गर्म और इमनेटी बढ़ाने में मदद करता है घी में परियाब्द मात्रा में विटामीन केटू पाया जाता है जो हडियों तक केल्सियम पहुचाने का काम करता है जिससे हडिया मजबूत होती है जिन लोगों के जोडों में दर्द या गठिया की परिसानी है उन्हें रोजाना घी खाना चाहिए घी में ओमेगा 3 पाय जाता है और यह प्राकिर्तिक लुब्रिकेट से भड़पूर होता है जिससे गठिया के दर्द से अराम मिलता है अगर आप घी को एक नियमित मात्रा में लेते हैं तो यह आपके लिए लाबदायक होगा आपको हर दिल लगबग 3-6 चम्मच घी लेना चाहिए तो यह रहे घी खाने के फायदे लेकिन जैसा की हमें पता है कि जिस तरह से हर चीज की कुछ खूबिया और नुकसान होते हैं उसी तरह घी के भी अपने फायदे और नुकसान है हम अपने अगले वीडियो में आपको घी खाने से होने वाले कुछ नुपसान के बारे में बताएंगे